हेलो फ्रेंड्स, WSQTEC is online बोर्टल पर मैं मनीश के लोट आपका वेलकम करता हूँ फ्रेंड्स, जो आज का जो tricky प्रोग्राम मैं आपके लिए लिक्या रहा हूँ, उसका aim है multiplication of two numbers without using the asterisk operator, it means the multiplication operator ओके फ्रेंड्स तो हमें क्या करना है, फ्रेंड्स की हमें दो number का multiplication करना है बट हमें asterisk जो operator है, उसका use में नहीं करना है ओके, without using asterisk operator, हमें दो number का multiplication करना है, ओके तो, ओके फ्रेंड्स, अब हम इस problem को start करते हैं और इस line को मैं comment कर देता हूँ then, program के regarding जो header files है friends, वो हम यह आपे include कर लेता है hash include stdio.h and hash include conio.h, ठीके then we start with the main और यह हमारा main का code, ओके friends, कुछ variables हम declare कर लेता है, जिनकी हमें recommend होगी पहले तो हम दो number ले लेता है, दो variable a और b और एक variable ले लेता हूँ let's say multiplication, जिसमें हमारा final जो result है वो store होगा, ओके और हमें friends, एक loop के requirement होगी, जिसके लिए मैं एक variable ले लेता हूँ आई, ठीके, now, अब हमें user से क्या लेना है, तो number लेना है, जिसका हमें multiplication करवाना है, ओके, तो यहाँ पर हमें एक message देंगे, slash n, enter the two numbers ओके, enter the two numbers, और इन दोनो number को friends, हम scanf करवाएंगे, अब हमें क्या करना है, multiplication का logic लगाना है, बट हमें asterisk operator use में नहीं लेना है, ओके, तो friends, देखिए, इसका logic क्या है, वो मैं आपको पहले explain कर देता हूँ, let's say, हमें कोई दो number multiply करना है, मान लीजिए, पहला number है 4 और दूसरा number है 5, ठीके, अब इनका multiplication हमें करना है, okay, asterisk operator use में नहीं करना है, तो एक journal study जी क्या है, कि आप जो first जो number है, ठीके, उसको five times आप add कर दीजिए, तो वो number क्या हो जाएगा, multiply हो जाएगा, जैसे four plus four, plus four, plus four और plus four, पांस बार मैंने add किया, तो मेरे पास क्या आया, twenty आया, और actual में यही दोनों का क्या है, multiplication है, ठीके, तो इसी concept को धियान में रखते वे, हम क्या करेंगे, दो number का multiplication करेंगे, ठीके, बट पहले क्या करना है, एक condition हमें लगानी है, वो मैं आपको बता देता हूँ, जो हमारा जो second जो number है, ठीके, जिसको हमें जितनी बार क्या करना है, addition करना है, वो times decide करेगा, कि हमें कितनी बार उस number को जो है add करना है, तो एक तो यह है कि अगर वो जो है, zero से छोटा है, तो क्या करना है हमें, उस number को एक तो positive करना है, ठीके, तो मैं यहाँ पे positive कर दूँगा उसको, और दूसरा, जो हमारा जो number है, उसको भी क्या कर देना है, positive कर देना है, इसका logic क्या है, यह भी आपको पता दल जाएगा, friends, ठीके, मान लीजिए, वो यह कभी, यह तभी करना है, कि जब हमारा जो बी जो है, second जो number है, तो कैसा हो, एक negative number हो, तभी हमें उसको क्या करना है, positive करना है, otherwise हमें requirement नहीं है, ठीके, अब जो मैंने आपको logic बताया, कि let's say, आपको दो number multiply करना है, मान लीजिए 4 और 5, अब जो यह दो number multiply करना है, आप क्या करिए, इनको, जैसे 4 को आप 5 times add कर दीजिए, नमबर का क्या हो जाएगा, multiplication हो जाएगा, ठीके, तो हमें क्या करना है, loop चलाना है, loop मैं यहाँ पर apply करूँगा, एक variable हम ले लेते हैं, I उसको हमने ले रखा है, उसको और इसको initialize कर देंगे, बन से, हमें friends चलना कब तक है, मतलब condition कब तक apply करनी है, जितना जो है second number होगा, उतने तक हमें क्या करना है, loop को चलाना है, और मिरको हमेशा क्या क्या करना है, increment करना है, I में, ठीके, this is the scope of the fall loop, okay, now, friends, अब हमें क्या करना है, कि जो हमारा first number है, उसको उतने ही times क् अब्लिकेशन आड करते रहना है, किस variable में है, जो हमारा third variable है, multiplication वाला, उसमें add करते रहना है, so, multiplication MUL variable, MUL plus A, ठीके, इसमें आड कर दिया, अभी जो है, MUL variable में कोई garbage value है, तो हम इसको initialize कर देंगे, किस से, 1 से initialize कर सकते है, या 0 से भी कर सकते है, इसको हम 0 से initialize कर देंगे, ठीके तो यह हमने 0 से इनिस फ्लैस कर दिया इसको ओके और फाइनली जब यह लूप एग्जिक्यूट होगा तो हमारे पास में क्या होगा जो दो नमबर है A और B इसका क्या होगा मल्टिप्लिकेशन हमारे सामने होगा तो स्लूप के एग्जिक्यूशन के बाद मैं मैं MUL जो वेरियबल इसको प्रेंट करवा देता हूँ फ्लैश N मल्टिप्लिकेशन अफ्टू नमबर्स परसंटेज डी कॉमा और वो जो रिजल्ट है हमारा MUL वेरियबल में है और इस इस अमे कॉलन फ्रेंट्स यहां हमारा program complete होता है अब मैं इस program को compile करवाते हैं अक्ट्यूर है या नहीं है फ्रेंट्स हमारा successfully compile हो चुका है execute करवाते है हमें दो number देने हैं मैं दो number यहां पर देता हूँ पहला number है 4 और दूसरा number है 5 मॉल्टिप्लेकेशन of two numbers के आगया हमरे पास में 20 आगया ठीक है अभी जो मैंने दौना number जो दिये हैं friends वो कैसे है positive number है अब मैं यहाँ पर negative number देता हूँ so first variable है मेरा वो मैं एक negative number देता हूँ let's say minus का 2 और second number देता हूँ मैं एक positive number तो यहाँ पर तो if वाली condition apply होगी भी नहीं क्योंकि जो variable जो b है वो एक ऐसा है positive number है okay तो minus 2 जो है वो five times क्या होगा add हो जाएगा minus 2 जो है वो four times add हो जाएगा ठीक है तो हमारे पास में result आगया कितना minus 8 minus 2 minus 2 minus 2 minus 2 चार बार add होगा तो क्या होगा minus 8 result आजाएगा ठीक है तो यह हो गया पहला case अब second case discuss करते हैं जिसमें first number जो है अभी हमने क्या किया था first number negative लिया था और second number positive लिया था अब मैं क्या करता हूँ कि first number को देता हूँ positive और second number देता हूँ मैं negative ठीक है तो इस case में क्या होगा जो हमारी कि जो इस जो condition है जो मैंने अभी यहां पर apply की है यह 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 यहां पर execute होगी आप यह पर देख रहे हैं side screen में यहां पर execute होगी ठीक है तो क्या होगा कि जो variable जो भी है मेरा second जो variable है यह क्या हो जाएगा positive हो जाएगा और variable जो A है अब यह negative हो जाएगा, तो होगा क्या कि यह किसमें convert हो जाएगी, first वाली condition, अभी जो इसके just पहले वाली condition है, वो मैंने आपको बताये थी, उसमें convert हो जाएगी, ठीके, तो minus 4 का क्या होगा, two times addition हो जाएगा, तो minus 4 और minus 4 कितना बन जाएगा, minus का 8, ठीके, तो if condition म आपको समझ में आगया होगा, ठीके, और इसका last case भी हम discuss कर लेते हैं, जिसमें मैं दौनो नंबर को क्या लेता हूँ, मैं negative लेता हूँ, ठीके, तो अब मैं इस दौनो नंबर को क्या ले दोंगा, negative लोंगा मैं, तो मान लीजिए, पहला number लिया, मैंने minus 4, एक negative लिया, दू तो अभी भी क्या होगा कि if case जो execute होगा, ओके, और दो नंबर का जो multiplication है, अगर वो minus है दोनों, तो obviously बात है क्या होगा, minus minus क्या हो जाएगा, plus हो जाएगा, यह एक mathematics का rule है, ठीके, तो यहाँ पे क्या होगा, दौनों का, minus minus क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीके, और plus जब हो गया तो जब से ही condition के भार आएगा तो आप नॉर्मली 4 का जो है टू टाइम्स क्या हो जाएगा एडिशन हो जाएगा तो हमारे पास में रिजल्ट क्या आएगा एक positive result आएगा तो आप देखें कि result क्या आ रहा है multiplication of two number is 8 ठीके तो friends मैंने आपको सारे case जो है वह execute करके बता दिये कि number positive हो negative हो कैसे हो first number positive हो second number negative हो इस सारे case हमने देखें तो आपने देखा कि कैसे दो numbers का हम जो है multiplication कर सकते है without using the asterisk और multiplication operator ओके तो friends आज के इस tutorial से आपको जो हमारा जो आज का concept है multiplication of two numbers without using the asterisk operator ये clear हो गया होगा friends thank you so much for watching this video